विधवा ने श्राप दिया था कि यही इसी जगह तुम दोनों भी एक दिन गोलियों से छलनी होकर मारे जाओगे। राजू पाल के शव को हॉस्पिटल में देखने के बाद उनकी पत्नी जो विवाह के सिर्फ सात दिन बाद विधवा हो गई, उन्होंने वही हॉस्पिटल में अपनी चूड़ियां तोड़ते हुए और अपने माथे से अपना सिंदूर मिटाते हुए अतीक अहमद और अशरफ को श्राप दिया था कि यही इसी जगह तुम दोनों भी एक दिन गोलियों से छलनी होकर मारे जाओगे। इस श्राप को उत्तर प्रदेश के कई स्थानीय चैनल भी दिखा रहे हैं। एक ऐसी महिला जो अपने विवाह के सिर्फ सात दिन के बाद विधवा हो गई, उसने अपने दिल की कितनी गहराइयों से श्राप दिया होगा कि उसका श्राप एकदम सच साबित हुआ। ठीक उसी हॉस्पिटल में अतीक और अशरफ वैसे ही मारे गए जैसा श्राप पूजा पाल ने दिया था।
मेट्रो न्यूज़ में ऐसी ही जानकारी देखने के लिए हमारे पोस्ट को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाएँ। अतीक अहमद को तो उसके शराब का फल मिल गया है। धन्यवाद।